नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, ये कहावत तो हम सभी लोगों ने सुनी है कि जब टाइम खराब हो तो ऊंट पर बैठे आदमी को भी कुत्ता काट जाता है। ये कहावत आज 100 परसेंट साबित हो चुकी है, क्योंकि अब से कुछ ही घंटों पहले पाकिस्तान के अंदर रूस द्वारा दिया गया डिस्काउंटेड सस्ता तेल पहुंचा है, लेकिन वो तेल खरीदा इसलिए गया था कि पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था को राहत मिले, साथ ही पाकिस्तान के अंदर महंगाई थोड़ी कम हो और वहां की जनता भी थोड़ी राहत महसूस करे। लेकिन इस कच्चे तेल ने तो ऐसी महाभारत पाकिस्तान में शुरू करी है जिसे देखकर कहा यह जा रहा है कि इससे अच्छा तो पाकिस्तान महंगा अरब देशों का तेल खरीद लेता, क्योंकि उससे भले ही इन्हें कोई फायदा ना होता लेकिन कम से कम नुकसान भी कोई नहीं था। लेकिन रूस का जो इन्होंने कच्चा तेल लिया है, इसने तो फायदा करने की बजाय इनके धुएं निकाल दिए हैं, जबरदस्त नुकसान करवा दिया है। लेकिन ऐसा हुआ क्यों? रूस का कच्चा तेल जो दुनिया भर को फायदा दे रहा है वो पाकिस्तान के लिए घातक क्यों बन गया है? चलिए मैं आपको पूरी कहानी विस्तार से बताता हूं। तो दोस्तों, इस मामले की शुरुआत हुई थी कल शाम। दरअसल पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने कल शाम Twitter पर जानकारी दी कि रूस का डिस्काउंटेड सस्ता तेल की पहली खेप पाकिस्तान के कराची बंदरगाह पर पहुंच चुकी है और कल से इसे डिस्चार्ज करना शुरू कर दिया जाएगा, जिससे पाकिस्तान की आम जनता को बड़ी राहत मिलेगी। अब जैसे ही उन्होंने कल ये ट्वीट किया, मैं उसी समय वीडियो बनाने वाला था, लेकिन तभी मुझे कुछ ऐसी जानकारी हाथ लगी जिसके बाद मैं रुक गया। मैंने रिसर्च करनी शुरू करी और कल से लेकर अब तक मैंने बहुत सारी इंफॉर्मेशन इकट्ठी करी है जो मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले हुआ यह है कि रूस ने पाकिस्तान को करीबन एक लाख मीट्रिक टन कच्चे तेल की खेप भेजी थी। ये एक बहुत बड़ा टैंकर था, लेकिन दिक्कत यह है कि पाकिस्तान के किसी भी बंदरगाह की ये कैपेसिटी नहीं है जो एक लाख मीट्रिक टन के टैंकर को हैंडल कर सके। इसीलिए ये पहले टैंकर पहुंचाया गया ओमान में, जहां पर इस बड़े टैंकर से तेल निकालकर दो छोटे-छोटे टैंकर में भरा गया, यानी कि हर एक टैंकर में पचास हजार मीट्रिक टन। और इन दोनों टैंकरों को पाकिस्तान के लिए रवाना किया गया और कल रात ये टैंकर पहुंच गए पाकिस्तान के कराची बंदरगाह पर। अब जैसे ही ये बड़ी तेल की खेप पाकिस्तान पहुंची, पाकिस्तान की जो सत्ताधारी पार्टी है उसके लोगों ने इसका प्रचार प्रसार करना शुरू कर दिया। साथ ही पाकिस्तानी सेना के लोगों ने भी प्रचार करना शुरू कर दिया कि जी इमरान खान कहते थे कि मैं रूस का कच्चा तेल लेकर आऊंगा जो बहुत ही सस्ता है भारत की तरह, लेकिन हमने उनसे पहले ये काम कर दिया और अब हम रूस के कच्चे तेल से पाकिस्तान की जनता को बड़ी राहत देंगे। अब जैसे ही ये खबर आई उसके तुरंत बाद दुनिया भर के कुछ एक्सपर्ट में ये बात चलने लगी कि क्या रूस का कच्चा तेल वाकई में ही पाकिस्तान के लिए फायदेमंद होगा? तो जवाब था नहीं, क्योंकि असल में ये पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह होगा। वो कैसे?
एक नहीं, दो तरीकों से। सबसे पहला तरीका है फर्निस ऑयल। दरअसल जब कच्चा तेल होता है ना, उसे रिफाइन किया जाता है। रिफाइन करने के बाद कच्चे तेल में से कई सारे प्रोडक्ट निकलते हैं, जैसे कि पेट्रोल, केरोसिन, डीजल, इसके अलावा ब्यूटेन एंड प्रोपेन। इसी में से एक प्रोडक्ट और होता है जो मेजर चंक होता है, उसे कहते हैं फर्निस ऑयल। ये इतना अच्छा तेल नहीं होता और इसीलिए रिफाइन करने के बाद जब फर्निस ऑयल्स निकलते हैं ना, तो इन्हें बिजली बनाने के कारखानों में भेज दिया जाता है ताकि वहां पर ये डिस्पोज भी हो जाए और इससे बिजली भी बनाई जा सके। लेकिन अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान के अंदर मेनली चाहिए होता है डीजल। इन्हें फर्निस ऑयल का कोई काम नहीं है क्योंकि पाकिस्तान में कोई यूज ही नहीं है फर्निस ऑयल का, और यहीं पर मुसीबत पाकिस्तान के सामने खड़ी है। दरअसल अब तक ये अरब देशों से तेल खरीदते थे जो काफी लाइट वेट होता है और इससे पाकिस्तान को खूब फायदा भी होता है। वो कैसे? दरअसल अगर आप अरब देशों के कच्चे तेल को प्रोसेस करते हो, रिफाइन करते हो, तो रिफाइनिंग के बाद उसमें से करीबन 45% निकलता है डीजल और 25% निकलता है फर्निस ऑयल। यानी कि पाकिस्तान को जो चाहिए यानी कि डीजल, वो सबसे ज्यादा निकलता है अरब देशों के कच्चे तेल से। लेकिन जो रूस का कच्चा तेल है उसमें ये सब कुछ उल्टा है। उसमें आपको मिलेगा मात्र 30 से लेकर 32% डीजल और 50% फर्निस ऑयल। हालांकि ये देखकर आप में से कुछ लोग कह सकते हैं कि इसमें कौन सी बड़ी बात है, भाई 32% डीजल निकल तो रहा है, उसे ये लोग इस्तेमाल कर लेंगे, जो बचा हुआ 50% फर्निस ऑयल है वो किसी को बेच देंगे, उसमें काम आ जाएगा, इनकी कमाई भी हो जाएगी। तो देखिए ये बात इतनी आसान नहीं है। दरअसल पाकिस्तान की दो सबसे बड़ी रिफाइनरी है, पार्को और पीआरएल। उन्होंने अपने ऑफिशियल पेपर में ये बात खुद कही है कि जो फर्निस ऑयल होता है ना, हमें उसे बेचना ही पड़ता है क्योंकि पाकिस्तान में उसका कोई इस्तेमाल हो ही नहीं सकता और ना ही हम उसे स्टोर करके रख सकते हैं। और इसीलिए जब हम उसे एक्सपोर्ट करते हैं तो हमें घाटा होता है। और कितना घाटा होता है? तीस हजार रुपये पर टन। यानी कि फर्निस ऑयल को एक्सपोर्ट करने पर पाकिस्तानी सरकार को ऑलरेडी भयानक घाटा होता है। अब आप खुद सोचिए कि पाकिस्तान की सरकार ने एक लाख मीट्रिक टन रूसी कच्चा तेल खरीदा है, उसमें से आधा यानी कि पचास हजार मीट्रिक टन निकलेगा फर्निस ऑयल, और इस पचास हजार टन फर्निस ऑयल को इन्हें एक्सपोर्ट करना ही करना पड़ेगा, कोई रास्ता है ही नहीं। और जब ये ऐसा करेंगे तो हर एक टन पर इन्हें तीस हजार रुपए घटेंगे ही घटेंगे। अब आप खुद गुणा कर लीजिए तीस हजार रुपए को पचास हजार से, आंकड़ा देखकर आप खुद हैरान रह जाओगे। लेकिन आप में से कई लोग अब भी कह सकते हैं कि कोई बात नहीं, घाटा हो रहा है, लेकिन जो रूस ने इन्हें डिस्काउंट दिया होगा शायद उसमें घाटा पूरा हो जाए। तो मैं अभी उसी पर आने वाला हूं। दूसरा पॉइंट हमारा वही है। दरअसल रूस जब बड़े देश जैसे कि भारत और चीन को कच्चा तेल बेचता है तो हम ज्यादा मात्रा में खरीदते हैं, इसलिए हमें डिस्काउंट भी बड़ा मिलता है, करीबन 25 से लेकर 30 डॉलर पर बैरल का डिस्काउंट। वहीं रूस ने पाकिस्तान को ऑफर किया है 16 डॉलर का डिस्काउंट, यानी कि डिस्काउंट लगभग आधा मिला है भारत के मुकाबले। लेकिन ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान के सरकार के ये 16 डॉलर बच गए, इसमें से तो अभी घटने वाले हैं। सबसे पहली घटत इन्हें हो रही है अपने बंदरगाहों की वजह से। पाकिस्तान के पास जो पोर्ट हैं वो बहुत ज़्यादा छोटे हैं, इसीलिए जो तेल है उन्हें कई हिस्सों में लेकर आना पड़ रहा है, जिस वजह से ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ रहा है और करीबन दो से लेकर तीन डॉलर तो इनके यहीं ख़त्म हो जाते हैं। इसके ऊपर से पाकिस्तान की जो रिफाइनरीज है ना, वो अब तक इस लायक थी कि वो सऊदी अरेबिया का लाइट ऑयल को किसी तरीके से रिफाइन कर सकें। लेकिन रूस का जो कच्चा तेल है उसे उराल ऑयल बोला जाता है, वो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है रिफाइन करना, हर एक देश के पास वो कैपेबिलिटी नहीं है। इसीलिए पाकिस्तान की जो रिफाइनरीज हैं उन्होंने खुद कहा है कि जो ये तेल है ना, ये बहुत मुश्किल होगा रिफाइन करना, इसीलिए हमने एक प्लानिंग ये करी है कि सऊदी अरेबिया का जो कच्चा तेल है हम उसके साथ रूस के कच्चे तेल को मिक्स करेंगे, एक प्रकार का मिक्सचर तैयार करके उसे थोड़ा लाइट करेंगे और उसके बाद अपनी रिफाइनरी में इसे रिफाइन करेंगे। और इस प्रोसेस में बताया जा रहा है कि हर एक बैरल पर पाकिस्तान को चार से लेकर छः डॉलर का घाटा होगा, यानी कि जो 16 डॉलर का इन्हें डिस्काउंट मिला है वो ऑलरेडी सात आठ के करीब आ चुका है। हालांकि आप में से कुछ लोग अब भी ये कह सकते हैं कि तुम तो इंडियन हो, तुम पाकिस्तान से जलते हो, इसीलिए तुमने ये वीडियो बनाई है, तो ऐसा नहीं है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं आर्टिकल ये पाकिस्तान के मीडिया हाउस खुद छाप रहे हैं कि कैसे रूसी कच्चा तेल पाकिस्तान को फायदा नहीं, भयानक घाटा देने जा रहा है और इसे पूरा करना पाकिस्तान के लिए संभव नहीं है। लेकिन फिर भी पाकिस्तान के पॉलिटिशियन और पाकिस्तान की सेना जानबूझकर ये जानते हुए भी कि इससे हमारा नुकसान होगा, इसके बावजूद रूसी तेल ला रही है ताकि अपनी जनता को ये दिखा सके कि इमरान खान ने जो कहा था बड़ी बड़ी रैलियों में, हमने वो कर दिखाया है, इसलिए इमरान खान की अब ज़रूरत नहीं है। हालांकि इतनी डिटेल रिपोर्ट मैंने आपको बताई, इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, मुझे लगेगा कि मेहनत सफल हुई। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.